हेलो वरिवान, वेलकम टो आरेजी क्लासेज, सो गाईज, आज हम कुछ पढ़ाने ने वाले, आज हमारे साथ कोई खड़ावा है, पंकच, हमारा पुराना स्टुडेंट, तो मैंने सोचा आप लोग इसे इंटरेक्शन करा दिया जाए, काफी सारे बच्चे, obviously, जो एकनोमिक्स ओनर्स कर रहे हैं, या मास्टर्स कर रहे हैं, आगे क्या होगा, कैसे जॉब लगीगी, कैसे करना होगा, इको ओनर्स कैसे मानेज होगा, मास्टर्स कैसे करेंगे, बस सारे कोश्चन अपके दिवाग में होते हैं, तो पंकच हमसे मिलने आया है, तो मैंने सुचा आप लोग से इंटरक्शन करा दे, जो भी छोटे-छोटे कोश्चन, काफी सारे सवालों के जवाब, आप लोग कोश्चन करेंगे, तो मैं सबसे पहले पंकच से चाहूँगा, एक छोटा सा अपना इंटरक्शन पंकच दे दे, हाई, तो मेरा नाम पंकच स्वामी है, तो मैंने एक्चुली 11-12 जो है, साइन्स बैग्ग्डाउंड से की थी, तो मैंने एकनोमिक्स को, एकनोमिक्स नहीं पड़ी थी, तो मैं 2015 में मैंने मेरा हंसराज कोलिज में अडमिशन हुआ, तो 2015-18 बेह्ट से मैं हूँ, और हंसराज कोलिज में मैं जब आया, तो किसी ने मेरे को सजेशन दिया था कि एकनोमिक्स नहीं पड़ी नहीं थी, मतलब मेरे को इसके बारे में कोई जैदा आइडिया था नहीं, मैंने मैं तैयारी की, और फिर मैंने मेरा अतले साल दिली स्कूल ओफ एकनोमिक्स में अडमिशन हुआ, तो 2019-2021 तक मेरा मेरा DSC में मैं रहा, वहां पे मैंने DSC में मास्टर्स कंपलीट की एकनोमिक्स में, उसके बार, बेसिकली मेरा, मैंने, में रिप्लेस्मेंट हुई डिसी से, ICICI में, अज़ डेटा साइंटिस्ट, वहाँ पे अभी मैं, मैंने 2.4 यर्स अराउंड काम किया है, 2021 के बाद, अभी रिसेंटली, नाओ एम गई तो सेंडर चार्डर, वहाँ पे आएम गई इंग इन अद्ट लि कि सर कैसे की honors होगा, कैसे की honors होगा, but to be very frank, Pankaj ने महनत की, शुरू से महनत की, from day 1, semester 1, इसने काफी ज्यादा महनत की, semester 1, 2, 3, 4, 5, 6, काफी महनत करके, उसके बाद, इसने gaps ले लिया, ताकि entrance के त्यारी काफी अच्छो से कर पाए, मैं यह नहीं कहता, आप लोग भी gap उसके कुछ सरकम्स्टांसिस रहे हैं, उस वज़े से उसने ग्याप लिया, वनना वो ग्याप भी नहीं लेता है, मुझे जहां तक लगता है, वो जल्दी निकाल लेता है, फिर उसने एंटरंस क्राक किया, DSE पहुचा, DSE में, डेली स्कूल अफ एकनोमिक्स में थोड़ा सा बच्चों का यह रहता है, कि सर्वाइब करना मुश्किल होता है, सो डेली स्कूल अफ एकनोमिक्स में भी पंकच हमारे साथ जोड़ा रहा, सेमिस्टर वन में, जहां पर कोर पेपर, Mathematics, Statistics और ट्रेक्स यह जो होते हैं, उसमें भी, मतलब, मैं तो पूरी तार नहीं बोलग अगरेशन में भी, Post-Grab, और जॉब में भी जोब में जोब के पेपर से तो इंटरस्ट की मैं बात बताऊं, तो मेरा basic interest तो क्योंकि Economics जैसे मैंने बताई, मैंने पड़ी नहीं थी, तो Economics was okay for me, but जो थोड़ा सा क्योंकि मैं science background से भी था और सोड़ा सर का support मिला था मुझे वैसे भी, तो मेरा Mathematics, Basically Statistics and Econometrics मेरे favorite paper थे, क्योंकि and favorite in the sense वो इसलिए भी थे, क्योंकि they are the main papers जो आपके entrance में भी, जो DSC के entrance में भी काफी Econometrics पुछा जाता है और उसके बाद post graduation में भी, और सबसे बड़ा जो role play किया वो था job में, job में actually और paper को side में हटा के हम हमारा जो main जो काम होता है, हम statistics और Econometrics काफ में कुछ मतलब मेरे वो interest के थे, तो मैं जोब में भी अच्छा कर पाया, ये मेरे लिए एक बहुत अच्छी चीज थी पंकर, जादा कौन से software जगरा यूज करें अप लोग ने जॉब में कुछ बता सकते हैं, सुधार बच्चे पहली से उसको learn करके रखे हैं हाँ, बिलकुल, तो जैसे कि जब तक मैं placement में नहीं हुई थी, Delhi School of Economics में थे, तो to be very frank मेरे को इतना idea नहीं था कि जो में क्या इतना use होता है, क्या software use होते हैं, लेकिन अब मैं अगर आपको, तो अगर graduation में ही या post graduation में पता होता तो मैं उसकी तरफ धान दे सकता था, तो मैं आपको suggestion दोंगा, अगर आप corporate life में जाना चाहते हैं, अपना वो बनाना चाहते हैं, तो this is the right time, आप अपने time बेक तो सबसे बेस्ट है, आप Python जरूर सीखिए, basic Python for data science, that is also YouTube से आप सीख सकते हैं, Python, SQL, यह दो चीजे जो हैं, यह बहुत important हैं, और आप अभी से ही अगर इन च logistic regression, that becomes part of machine learning actually, logistic regression हुआ, decision trees, random forest, that also you can find on YouTube, or many channels, सर ने, econometrics, पढ़ाते हैं, सर वहां से, आप अप अच्छे से YouTube पे देख सकते हैं, तो मेरे अनुसार Python and SQL जो है, आप अप अभी graduation और post-graduation के से सकते हैं, तो मेरे अनुसार Python and SQL जो है, आप अप अभी graduation और post-graduation के से सकते हैं, Python पे जयदा काम होता है, कुछ industries R पे भी बिलकुल काम करती है, SAS पे काम करती है, R पे काम करती है, बट मैक्सिमम जगह पे it's basically Python and SQL. पंकज, मैं चाहता हूं कि जो भी especially economics honors कर रहे हैं, not post-graduation वाले, जो economics honors कर रहे हैं, इनको आप ज़रूर बता दो, कि semesters की पढ़ाई कितनी जादा important है आगे के career के लिए, बिलकुल, देखे, इस question का मैं इस तरीके से अंसर दूँगा actually, कि दिली उनिवसिटी की जो पढ़ाई पढ़ाई है, basically semester के जो पढ़ाई है, graduation की, अगर आपको life में आगे, maybe you want to do RBI, DEPR आपको करना है, या फिर आपको Indian Economic Service करना है, या फिर आपको NetJRF का exam clear करना है, believe me, everything comes from whatever you are studying in your semester exam, मैं कहूंगा इस पढ़ाई को आप बिलकुल ऐसे ना करिए कि, ठीक आपको number लेने हैं, जैसे मैंने बताया था, जो मेरा gap year था, उसी पे मैंने almost बहुत entrance exam की भी तयारी करी थी, ये थी, तो मिर को बस इतना समझ आया था कि graduation की जो पढ़ाई है, वो इतनी important है, आपके semester के जो paper है, वो सबसे important है आपकी आने वाली life के लिए, तो this I will suggest you कि उसका अच्छे से notes बनाए बाद में आपको यही लगेगा कि यही notes हैं, जिससे आप सारे exam clear कर पा रहे हैं, so that will be really great for you. So guys, I hope काफी doubts आपके clear हो गए होंगे, पंकच के तुरू, and Pankaj, हमारे साथ आपकी जरनी कैसी दाए? देखे, सर के साथ मैं वही आपको यह बताऊंगा, सर के साथ, actually वही हुआ था मेरे साथ, जैसे मैंने मैं बताया कि मैंने नहीं पड़ी थी इकनोमिक्स, तो मैं सर के पास ही आए था, समेस्टर बन में, मैंने सर से काफी, मैं इन्रेक्ट किया, मैं बोला, सर की मैं सर के शुरू किया था, मैंने सर के पास ही आए था, और मैंने सर से सबसे पहले बात किया था, मुझे यहादर नोर्थ केमपस में हम थे, तो नोर्थ केमपस में बह को इस कोर्स का इतना आइडिया नहीं है और मैं यह सब चला पाऊंगा या नहीं चला पाऊंगा तो सर ने मेरे को यही सजेशन दिया था कि बहुत लोग है आते हैं और ना बच्चे इनीशियल डरे होते हैं लेकिन बाद में बहुत अच्छा कर लेते हैं तो मैंने का सर मैं उ और मैंने पड़ा और वही आज है वही नोट्स मेरे लियाद सारी चीजों के काम आरे सारी सारी खरान समारी से लिए ने लिएकोस अनल के 10 गड़ा पां का सारी कभी प्लेंदे जर कईयाओ सब्सकु का्कश करना संप्सक्ता सर रजै कि अएंजसरे Chun AKA values के इसे सब्सक्षरै लेकिन युकिन तरन पहले घ्रा जाइन कि आप था पोस्ट गजवेशन तो करी नहीं पाऊँगा लेकिन उसमें भी सर ने सपोर्ट किया कि भाई हो जाएगा देन उसके बाद प्लेस्मेंट भी और आद यह मेरे को कामी रहा मेरे को मना बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है कि मेरे, मेंने चीजये हासििल कर ल已經 छेंदान लेकिन मैं रएण हर चीज में रहता था जैसे मेरे अट अरशार सब बच्चे ही ऐसे होंगे अब नहीं अच के बच्च कहूगा दो साल पहले तक मैं था, मैं पुराना नहीं हो जायदा, दो तीन साल पहले तो मैं भी डराब होत रहता है, तो जब इंटर्विव्यूस थे, तो मेरे को यही लगते था, तो तो बेरी फ्रेंग तो लगता है कि मेरी प्लेस्मेंट नहीं होगी, मेरे को यही था कि याद चलो जो प्लेस्मेंट के लिए जरूरी है, मैंने वो की, मैंने प्रोजेक्ट किया था, खुझ से ही एक एकनोमेटरिक्स का प्रोजेक्ट किया था, पोस्ट ग्याजुएशन में, किसी का वो नहीं था, तो मैंने वो खुझ से वो प्रोजेक्ट किया था, मैंने कोशिश की थी कि मेरा interview project specific हो जाए मैंने ज़्यादा internship वगएरा नहीं की थी to be very frank मैंने graduation में एक छोटी सी internship की थी post graduation मैंने कोई internship नहीं की मैं project के उस पे ही बैठा था और बाकी मैंने सारी की सारी जो interviews में जैसे आपके guest estimates पूछते हैं puzzles पूछते हैं कि मैं पहले से तियारी की थी मैं बिल्कुल यह नही कोऊगा कि मैं उन लोगों में से उun जो interview में आय और सब कुछ कर दिया मैं पहले मैं लोगों में हम cloth कुछ आई भाई क्ति हम् मेरे को एथा कि महनट एक हो गया ठीक है, average student है बट कुछ student जो समझते हैं हम average हैं या हम से class के बाकी बच्चे अच्छा कर लेंगे वो जादा answer कर रहे हैं तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो सबसे बड़ा example है पंकज आपके सामने पंकज ने बहुत महनत किये और बहुत महनत करके आज वो जिस stage पर खड़ा है मतलब beyond imagination अगर आप hard work करें और शुरू से ठान लें कि हमें कुछ करना है definitely करना है from day 1 of semester 1 और चलो M1 भी नी, M2 से भी डानना शुरू किया तो आगे तक आपको जो भी जो भी अचीब करना है वो definitely अपकर पाओगे so मैं पंकज को आगे करियर के लिए I wish you all the luck पंकज Thank you sir and God bless you Thank you so much guys